इसम्हें दर्मादिर रहीम यूनिट एट लेक्चर नंबर थ्री एक्सराइज एट पॉइंट वाइन टू हम कर चुके हैं तो यह लास्ट हमारी एक्सराइज एट पॉइंट थ्री है ग्राफिकल सुलीशन ऑफ लीनियर एक्वेशन इन टू वेरियेबल्स तो यहां पर हम प्रिवियस जो हमने किया है वो हमारे पास सिंगल सिंगल एक्वेशन थी और यहां हमारे पास डबल एक्वेशन है अब जहां पर दो एक्वेशन आ जाएंगे हमारे पास उसे हम कहते हैं सिस्टम ओफ एक्वेशन system of equation means जिसमें दो equation involved हो रही है we solve system of equations in four different methods substitution method cross multiplication method elimination method ये तीन method हम पहले पढ़ चुके होगे है grade rate में और previous questions में लेकिन अब जब हम इसे solve करने वाले हैं ये है graphical method graph के जरी हमने कैसे solution find करना तो जैसे हमने पहले अलहदा-अलहदा equations को solve किया था तो अब हम दो equations को बिलकुल उसी तरह से same follow करते हुए करेंगे अब यहां हमारे पास एक equation है x plus y is equal to 0 second equation is 2x minus y plus 3 is equal to 0 solving above equations for y आप for x भी कर सकते हैं x को eliminate करके और for y भी कर सकते हैं y को separate करेंगे x दुसरी तरह negative हो जाएगा और यहां y negative का है इसको equal के दूसरी तरह ले जाएगे यह values वासी रहेंगे now we will suppose different values of x x की different values लेंगे और y की different answer आते जाएगे previous exercises थी हमारे पास one equation थी तो हमारे पास graph बनता था वो भी one line graph था लेकिन यहां हमारे पास दो equations है तो हमारे पास यह देखें graph में भी two lines आएगे अब यहां equation में अगर हम negative or positive values ले रहे हैं जैसे previously पताया था आपको के एक perfect graph था कि हमें मिले तो हमने 0 भी ले लिया negative value भी ले लिया और positive भी तो नम है अब यहां पे जब हम x की value minus 1 ले रहे हैं यह minus 1 x dash पे और y की value हम plus 1 लेते हैं तो हमें यह point हमें मिलता है second is zero यह point होगा और third x जो है one value है और y की value है negative यह यह तीन points हमें पहली equations के मिले हैं तो यह हमने इसको L line से मिला के लिखती है यह points को second equation जो है y is equal to 2x plus 3 तो x की value जब इसमें minus 1 put करेंगे हमारे पास y आजाएगा plus 1 तो इन values को अगर हम देखें कि x minus 1 है और y plus 1 तो सेम यह point मिलेगा फिर 0 पे 3 जो है यह यहाँ पे 3 और third हमारे पास है 1,5 means x जो है वो 1 और y की value 5 यह हमने dotted line से इसको 5 की height तक करके यह point दे लिया तो second equation से हमें यह 3 dots मिलें इन्हें हमें मिलाके l dash मिलके अब यह दोनों lines एक दूसरे को एक common point में मिल रहे हैं जो है minus 1 क्योंकि x की value यहाँ पे minus 1 है और y की value 1 हम पहले x की value लिखते हैं फिर y की order pair की form x, y बोथ lines l and l dash intersect at a common point as minus 1,1 so it is required solution of system बिलकुल इसी तरह से इस exercise के 5 questions हैं सेम इसी तरह से आपने दोनों की यह values find करनी है और दोनों का graph draw करनी है तेंक्यू, अलाफिस